हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi Chess Videos में। आज के इस वीडियो में हम एक काफ़ी खूबसूरत गेम देखने वाले हैं। जैसा कि टाइटल से कर रहा है कि आपको जो है दो ही पीसेस चाहिए ओपोनेंट के किंग की checkmate करने के लिए, और बाकी सारे पीसेस जो होते हैं उसको सपोर्ट करने के लिए होते हैं। आई मीन टू से जो है वहाँ पे कुछ वीकनेस क्रिएट करना या फिर सेक्रीफाइस देने के लिए, स्पेशली जब जो है आप किंग साइड अटैक करते हो। बट आप किसी भी तरह का अटैक करना चाहते हो वहाँ पे एक चीज़ जो है वो कॉमन होती है कि कुछ ना कुछ वीकनेस होनी चाहिए। वीकनेस के बिना आपका अटैक जो है वहाँ पे सक्सेसफुल नहीं हो सकता, क्योंकि आपके पास जो है टारगेट करने के लिए कुछ है ही नहीं। सो, इसी थीम पे जो है एक गेम देखते हैं जो कि grand master Wolfgang Uhlmann versus German international master Heinz Liebert के बीच में उन्नीस सौ चौहत्तर में खेली गई थी, जहाँ पे उल्हन ने सॉरी उल उल्हमन ने गेम की शुरुआत की सी फोर से। सॉरी जो है प्रोनाउंसिएशन करने में थोड़ी दिक्कत आई। And now knight to F six, knight to C three, d five, c captures on d five, knight captures on d five. और इसी पोजीशन में ई फाइव होता है तो आप देख रहे हो कि ये जो है जस्ट रिवर्स सिसिलियन है। आ, यहाँ पे जी थ्री खेला गया and now c five, bishop to g two, knight पे दो अटैक है, so knight c seven and now knight to f three, knight to c six, queen to a four, now queen to d seven, castling short and g6, so bishop g7 and short castle, uh, queen to c4, so के pawn पे अटैक है and now uh, b6, b4। और इस पोजीशन में दोस्तों बिशप टू जस्ट जो है वो जी सेवन खेला गया है। सो, क्या होता है अगर आप जो है कैप्चर करते हो इससे पॉन कैप्चर्स, या फिर क्या होता है अगर आप जो है नाइट से कैप्चर करते हो। वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए। रेडी दोस्तों, यहाँ पे देखिए अगर जो है आप इसी पोजीशन में knight captures on b four खेलते हो then knight to e five काफ़ी स्ट्रॉन्ग सॉरी स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पे जो है क्वीन कैप्चर एफ सेवन की थ्रेट है, क्वीन जा रही है, रुक जा रहा है। और उसी तरह से बी फोर के बाद से आप ट्राई करते हो pawn captures on b four, then knight g five काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, again queen capture f seven, bishop capture c six, ये जो है काफ़ी डेंजरस थ्रेट्स है। सो बी फोर के बाद जो है पॉन को कैप्चर नहीं किया जा सकता। और लग ऐसा रहा है कि वाइट की पोजीशन काफ़ी अच्छी है बिकॉज यहाँ पे जो है कैसल हो चुका है, राइट, और ब्लैक का भी कैसल जो अभी पेंडिंग है, और साथ साथ जो है अभी वाइट ने अटैक भी शुरू कर दिया है। सो, यहाँ पे ब्लैक ने सिंपली खेला bishop to g seven, so b captures on c five and now b five queen पे अटैक है। और ऐसा लग रहा है कि ओके ब्लैक जो है एक और पॉन दे रहा है, बट ये जो है इतना इजी नहीं है क्योंकि सिंपली जो है आपका रुक हैंगिंग है, मतलब नाइट कैप्चर्स बी फाइव खेलते हो तो उधर जो है नाइट कैप्चर्स बी फाइव के बाद बिशप कैप्चर्स ए वन जस्ट जो है विनिंग है, या फिर पहले रुक बी एट भी खेला जा सकता है, उसके बाद जो है bishop capture a one and black is completely winning. So queen to b three इस पोजीशन में वाइट ने खेला एंड नाउ अब बी फोर नाइट पे अटैक है, नाइट मूव होती है दोस्तों तो सिंपल जो है वहाँ पे रुक जा रहा है। यहाँ पे खेला गया knight to g five, सो एफ सेवन पे अटैक है, तो इसलिए castling shot and now bishop captures on C six. Otherwise क्या हो रहा है कि आपको नाइट मूव करनी पड़ेगी, तो उधर वहाँ पे जो है आपका पीस सिंपली जा रहा है रुक। सो इसलिए बिशप कैप्चर सी सिक्स जो है यहाँ पे फोर्स है, क्योंकि क्वीन कैप्चर सी सिक्स के बाद अब जो है आप क्वीन कैप्चर बी फोर खेल सकते हो। आपके पास दो एक्स्ट्रा पोन आ गए, राइट। बट साथ साथ ब्लैक ने ऐसा क्यों किया कि दोनों पोन दे दिए? रीज़न ये है दोस्तों, यहाँ पे डायगोनल जो है काफ़ी वीक हो चुका है और इस सेम डायगोनल पे जो है बिशप नहीं है वाइट के पास, लाइट स्क्वायर बिशप, जबकि ब्लैक के पास लाइट स्क्वायर बिशप है। जब भी बिशप जो है वो बी सेवन पे आएगा, यहाँ पे जो है आ, वाइट की हालत जो है काफ़ी पतली होने वाली है। सो, ये कलर्स वीक हुए हैं और उसी का जो है वाइट सॉरी ब्लैक बेनिफिट लेगा, उसके लिए उसने जो है दो पॉन सेक्रीफाइस किए। यहाँ पे रुक टू बी एट खेला गया, now queen to F four, जबकि उधर जो है कंप्यूटर सजेस्ट कर रहा है कि आप जो है क्वीन ई फोर खेलो, बट उस केस में क्या होगा, सिंपली जो है queen captures on C five. और अब देखा जाए तो एक पोन अभी भी जो है ब्लैक डाउन है, बट आप उसके अटैक देखिए, सिंपली जो है यहाँ पे पहले तो एक पोन मारने की ही थ्रेट है एक ही मूव में, राइट। दूसरी चीज़ है कि उसके सारे पीसेस जो है विथ अटैक जो है गेम में काफ़ी जल्दी आ रहे हैं। बिशप एफ फाइव, राइट, आप एच सिक्स करके नाइट को किक कर सकते हो और ये डायगोनल तो वीक है ही, इवन जो है बिशप टू बी सेवन भी खेला जा सकता है। सो गेम में क्या हुआ, रुक बी एट के बाद क्वीन टू एफ फोर खेला गया और यहाँ पे अब बिशप टू बी सेवन, इसकी कोई जल्दबाजी ही नहीं। And now knight to F three, जबकि उधर अभी भी कंप्यूटर सजेस्ट कर रहा है कि आप जो है ई फोर खेलो और उस डायगोनल को क्लोज करो, that is very dangerous. But अब क्या होगा दोस्तों, फिर भी एफ फाइव आएगा और यहाँ पे ब्लैक की पोजीशन जो है ऑलमोस्ट विनिंग सी है। फॉर इंस्टेंस आप जो है डी फोर खेलते हो, but then F captures E four, queen पे अटैक है फिलहाल, and after queen captures on E four, simply bishop captures on D four. Point ये है कि ये मार नहीं सकते, अदरवाइज मेट हो रही है। So queen captures on C six के बाद simply bishop captures on C six, और अभी भी जो है ये पॉन जा रहा है और यहाँ पे पोजीशन जो है टोटल विनिंग है, पॉन जा रहा है, ये पीस यहाँ पे हैंगिंग है, राइट, बिशप पेयर है। सो ब्लैक की पोजीशन जो है विन है। So bishop to B seven के बाद खेला गया नाइट टू एफ थ्री, उस लाइन को क्लोज करने की try, but now knight to E six, queen पे अटैक है, queen to E three, now bishop to D four, again जो है क्वीन पे अटैक है, क्वीन एच सिक्स गेम में खेला गया। ऐसे आप क्वीन डी थ्री खेलते हो, but then rook F to D eight, और ब्लैक के सारे पीसेस जो है मिलकर अटैक कर रहे हैं। अभी थ्रेट है बिशप कैप्चर्स और वहाँ पे जो है क्वीन जा रही है। सो आप देख सकते हो कि फोन डाउन है ब्लैक, बट उसकी पोजीशन देखिए सारे के सारे पीसेस जो है एक्टिव है यहाँ पे। सो बिशप डी फोर के बाद क्वीन टू एच सिक्स खेला गया and now bishop to just eight, so rook की लाइन ओपन हो गई and now rook B one, pieces exchange करने की ट्राई और साथ साथ जो है यहाँ से नाइट को पिन में से हटाने की try, but now rook captures, knight captures, और ब्लैक को जो है अब डबल अटैक मिला with queen to E four. So point क्या है क्वीन ई फोर का, सिर्फ नाइट पे अटैक करना ही नहीं है, ये पॉन ऑन ई टू, और जैसे ही पॉन ऑन ई टू चला जाएगा दोस्तों ये डायगोनल जो है और वीक हो जाएगा। इसलिए आपने देखा होगा कई बार मैं वीडियो में बोलता हूँ कि जब भी आप फियांचेटो स्ट्रक्चर खेलते हो आप ट्राई करो कि E seven and E two pawn जो है वो बरकरार रखो, इससे कुछ जो है आपको सपोर्ट मिलेगा लाइट स्क्वायर को जो है कवर करने के लिए। बट यहाँ पे अब जो है काफ़ी ज़बरदस्त अटैक ऑलरेडी आ चुका है, ब्लैक की पोजीशन ऑलरेडी विन हो चुकी है।
नाइट टू सी थ्री खेला गया, but now bishop capture C three. और अब देखिए ब्लैक जो है अपना डार्क स्क्वायर बिशप दे सकता है और इवन वाइट के पास भी डार्क स्क्वायर बिशप है, बट वाइट की पोजीशन अभी ऐसी है कि उसको डिफेंड ही करना है, वो अटैक नहीं कर सकता है, उसके पास वो टाइम नहीं है। तो इसलिए क्या रहा है दोस्तों कि जब भी ऑपोजिट कलर बिशप हो जाता है बोर्ड पे और आप अटैक कर रहे हो, उस टाइम पे अटैकर को जो है वो फेवर करता है। यहाँ पे pawn captures on C three and now queen captures on E two, simply जो है क्वीन कैप्चर्स एफ थ्री की थ्रेट है और उसके बाद mate. So knight to D two खेला गया, नाइट को सेव किया गया और साथ साथ जो है एफ थ्री स्क्वायर कवर हुआ है, यहाँ जो है ई फोर स्क्वायर भी कवर हो चुका है। So rook to D eight, simple idea है, rook captures D two and then queen F three, so queen to E three. But अब जो है रुक कैप्चर्स ऑन डी टू और ऐसा लग रहा है कि ये मिस्टेक है। रीज़न ये है कि यहाँ पे बिशप कैप्चर डी टू तो खेला जा सकता है, of course queen capture E two then rook capture E two with an extra piece, black totally win है। बट अगर आप बिशप कैप्चर डी टू खेलोगे तो अब क्या होगा? सो वीडियो को पॉज कीजिए दोस्तों एंड जो है कुछ फाइनल मूव्स फाइंड कीजिए। रेडी दोस्तों, यहाँ पे हाइंस ने खेला knight to G five, what a move है कि नहीं? तो रीज़न ये है कि अगर आप क्वीन से मारते हो तो एक ही मूव में मेट हो रही है, अदरवाइज जो है वहाँ पे गेम आप सेव नहीं कर सकते। आई मीन अगर आप क्वीन कैप्चर जी फाइव खेलते हो देन क्वीन एफ थ्री और बाद में जो है checkmate सेव नहीं हो सकती। मैक्सिमम आप ट्राई कर सकते हो, सॉरी ट्राई कर सकते हो C six and then bishop capture C six, बाद में जो है पीसेस देते जाओ और मेट को जो है डिले करो, उससे आगे कुछ भी नहीं। सो नाइट जी फाइव के बाद से आप ट्राई करते हो एच फोर की। आइडिया है कि एच टू पे जगह बनाओ, but then knight H three check, king H two और जो है रुक चला जाएगा और बाद में गेम जो है फिनिश ही हो रही है, सेव नहीं हो सकती। सो नाइट जी फाइव के बाद uh, यहाँ पे खेला गया क्वीन कैप्चर्स ऑन ई टू। अब देखिए सिर्फ दो ही पीस है और दो ही पीस जो है इनफ है checkmate करने के लिए। So knight to H three checkmate. So दोस्तों कैसी लगी आपको आज की गेम और ये वीडियो? आई होप मेरा वीडियो और ये गेम दोनों ही आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।